मैं डॉक्टर सुप्रिया पुरानिक, टेस्टु बेबी कंसल्टन्ट और प्रैक्टिसिंग अप्स्रेटिक अन गाइनिकोलोजी सिंस लास्ट ट्वेंटी यर्ज आज इस वीडियो में हम गर्भावस्ता के दसवे हफते में मा में क्या बदला होते है, बेबी में क्या बदला होते है इस वीडियो में हमें क्या खयाल रखना है और हमारे वुडबी होने वाले पापा के लिए हमारा क्या अड़वाईस रहेगा मा के शरीर में जो हार्मोन के प्रभाव से जो changes हो रहे हैं, बदला हो रहे हैं, वो अभी stabilized हो गया है, settled हो गया है जिनने constipation हैं, उनको constipation चालू है, जिनने जी मचलाना चालू है, ठकान चालू है, sleepiness चालू होती है वो सारे लक्षन वैसे ही वैसे चालू रहते हैं यह सारे लक्षन अभी हमारे एक lifestyle का हिस्सा बन चुके हैं, एक और लक्षन अभी यह दसवे हफते से हमें थोड़ा सा दिखाई देता है वो हमारा योनी मार्क से जो स्त्राव रहता है, वो स्त्राव थोड़ा जादा बहने लगता है ऐसे लगता है नीचे थोड़ा सा कीलापन है प्रेगनसी के दौरान, गर्भावस्ता के दौरान, बच्चा दानी को यूटरूस का blood flow बहुत सारा बढ़ जाता है जो आने वाले बेबी को पोशन देता है, बढ़ाने में मदद करता है लेकिन इसके साथ ही साथ, हमारे सारे जो pelvic organs रहते हैं, निचले हिस्से के जो सारे अवयव रहते हैं उनका भी blood flow बढ़ जाता है और इसके कारण हमारा vaginal discharge थोड़ा जादा होने लगता है तो आई हम देखेंगे बेबी में क्या बदला होते है बेबी एक छोटे strawberry जैसा, छोटे lemon जैसा दिखाई देता है बेबी usually 2 inches तक measure होता है उसका weight भी around 6-7 grams तक रहता है दसवे हपते से हम बोलते हैं कि बेबी का embryonic period अभी खतम हुआ है और fetal period शुरू हो गया है इसका मतलब यह होता है अब तक के बेबी को हम ब्रुन बोलते हैं और अभी होने वाले दसवे हफते के बाद वाले बेबी को हम शीशु बोलेंगे, बच्चा बोलेंगे तो बेबी का embryonic period अभी खतम होता है अभी हम यह जानेंगे ऐसे क्यों कहां जाता है क्योंकि दसवे हफते तक बेबी के सारे parts develop हो जाते हैं जो इंपोर्टन बेबी parts रहते हैं बेबी की kidney, brain, बेबी के lungs, बेबी की intestine, बेबी का face, बेबी की आखे, बेबी के कान सब तयार हो जाते हैं अभी आगे आने वाले period में वो सारे mature होने का काम सिर बचता है और बेबी के सारे अभयों का functioning भी शुरू हो जाता है brain अपना कार्ली करना शुरू हो जाता है liver अपना कार्य करता है kidney अपना काम करना शुरू हो जाता है जो हम बेबी के देखेंगे तो बेबी स्ट्रेट होता है और बेबी के शरीर का आधा हिस्सा सीर से ही बरा हुआ रहता है बेबी के जो fingers अब तक एक दुसरे को जुड़े हुए होते है वो भी separate होना चुरू हो जाता है बेबी सारे fingers हिला सकता है उसके साथ ही साथ अपना बेबी अभी पी सकता है बेबी amniotic fluid पीते रहता है तो आईए हम देखेंगे ये हफ़ते में हमें क्या साउधानी बरतनी है जैसे मैंने बताया ये pregnancy में vaginal discharge बढ़ जाता है लेकिन हमें tension हो जाती है कि ये discharge normal है या abnormal ये discharge abnormal कब होता है ये मैं आपको बताती हूँ जब ये discharge false smelling रहता है जब ये discharge के साथ खुझली होती है, itching होती है तो ये एक infection की sign होती है लेकिन जब ऐसे problem रहेगे तो आपको जरूर अपने doctor से मिलना चाहिए और जो कुछ infection रहता है उसकी treatment लेनी जाएए pregnancy के दौरान वजयना में infection रहना कभी-कभी premature delivery तक ले जाता है तो पहले हफते से ये दसवे हफते के period में baby के सारे aware तयार होते है उसको हम period of embryogenesis बोलते है तो इस दौरान जैसे मैंने पहले ही बताया था कि हमारी lifestyle बहुत अच्छी रहनी चाहिए, अपना खान-पन अच्छा होना चाहिए, आपको खुद को pharmacy से दवाई purchase करके नहीं खानी है और आपको जो सारा medication पहले से चालूए, वो पूरा डॉक्टर को आपने दिखाया रहेगा तो पहले ये दस हफतों में कुछ गलत दवाईयां हमने ले ली है तो बेबी को bird defect होने के chances है तो आप गलती से आपने कुछ लिया रहेगा, तो आप अपने डॉक्टर से जरूर इनफॉर्म करिए तो आई हम देखेंगे हमारे would-be daddy के लिए क्या सला है हमारे mommy जो अब तक लेटी-लेटी रहती थी, ठकी-ठकी सी रहती उसकी energy थोड़ी से बढ़ने वाली है तो आपको उसको accompany करना है उसको exercise के लिए आपको प्रोस्ताहित करना है और आप दोनों साथ में exercise करते हो जैसे कि आप swimming जा सकते हो आप walking के लिए जा सकते हो लेकिन मेरी exercise अपनी would-be mom ने पहले से नहीं किये है वो नए से नहीं शुरू करना है सपोज वो जिम नहीं जाती थी वेटरिंग नहीं करती थी तो उसको अभी ये कुछ करनी की आपको सलाहा नहीं देनी है जो पहले से exercise करती थी वो safely continue कर सकती है तो इस वीडियो में हमने आज जान लिया कि दसवे हफते में हमारे शरीर में क्या changes होते है हमारे बेबी में क्या changes होते है इस वीक में हमें क्या खयाल रखना है और हमारे वुडबी डेडी के लिए हमारी क्या सलाहा है इस विशह में आपको कुछ प्रशन रहेंगे तो हमें जरूर email करिये और अमारी ये सीरीज पेगननसी वीक बाई वीक जरू देखते रहिए धन्यवाद